lauki और चना दाल की सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार हुई है। अगर आप lauki खाना नहीं पसंद करते हैं तो भी आप इस तरीके से सब्ज़ी बनाएँगे तो खाना पसंद करने लगेंगे। एक बार ज़रूर बनाकर देखिएगा, आपको बहुत ही अच्छा लगेगा और आप बार-बार इसे बनाना चाहेंगे। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल Gayatri veg kitchen में। आज हम बनाएँगे lauki और चने दाल की सब्जी। तो यहाँ हमने lauki ली है 500 ग्राम, ताज़े lauki मैंने यहाँ लिया है। चने दाल मैंने यहाँ पे 100 ग्राम लिया है और इसे अच्छी तरह से हमने भिगो कर रख दिया था 2 से 3 घंटे। ये अच्छी तरह से फूल गया है और हमने इसे धो लिया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सब्जी को बनाना। तो उसके लिए हम सबसे पहले lauki को काट लेंगे। तो आगे और पीछे का भाग इसे हम निकाल लेंगे और बीच से टुकड़े हम इसे कर लेंगे ताकि इसे काटने में आसानी हो। इस तरह से हमें 2 टुकड़े lauki का कर लेना है और इसे हम छील लेंगे। lauki को मैंने अच्छी तरह से छील लिया है। तो चलिए इसे हम धो लेते हैं। एक बड़ा बर्तन में पानी लेंगे और lauki को अच्छी तरह से धो लेंगे। lauki को अच्छे से मैंने धो लिया है। तो चलिए इसे हम कट कर लेते हैं छोटे-छोटे टुकड़ों में। तो lauki को इस तरह से हम बीच से कट करेंगे। इसके बाद इसे हमें किनारों से इस तरह से कट कर लेना है। देखिए इस तरह से आप चाहे तो किसी भी तरह से आप कट कर सकते हैं lauki को, मोटा या पतला। तो मैं छोटे-छोटे टुकड़ों में और पतला पतला ही काटूंगी इस तरह से। सारे lauki को हम इसी तरह से काट लेंगे। सारे lauki को मैंने काट लिया है इस तरह से छोटे-छोटे टुकड़ों में। तो चलिए सब्जी को बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने गैस पर कढ़ाई को गर्म कर लिया है। इसमें हम डालेंगे 3 से 4 बड़े चम्मच सरसों ऑयल। सरसों ऑयल में सब्जी बहुत ही टेस्टी लगता है। तो 1 चम्मच यहाँ हम कटा हुआ अदरक डालेंगे और 3 से 4 हरी मिर्च कटा हुआ डालेंगे और 1 प्याज कटा हुआ डालेंगे। तो इन सभी को हमें 1 मिनट तक भून लेना है। इसके जगह आप सगा प्याज भी डाल सकते हैं, उससे भी बहुत ही टेस्टी लगता है सब्जी। यहाँ हम डालेंगे लहसुन का पेस्ट 1 चम्मच, क्योंकि अदरक मैंने पहले से ही काट कर डाल दिया था, इसलिए हम अदरक का पेस्ट नहीं डालेंगे, सिर्फ लहसुन का पेस्ट डालेंगे। 1 चम्मच हम हल्दी पाउडर डालेंगे, आधा छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर डालेंगे, आधा छोटा चम्मच जीरा पाउडर डालेंगे और आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे। लाल मिर्च का पाउडर आप स्किप भी कर सकते हैं अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद नहीं हो तो। और आधे छोटे चम्मच इसमें हम डालेंगे धनिया पाउडर, एक कटा हुआ टमाटर डालेंगे। इसके साथ ही हम स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। टमाटर के साथ नमक डालने से टमाटर अच्छी तरह से गल जाता है। तो मसालों को और टमाटर को हमें दो से तीन मिनट मीडियम फ्लेम पर इसे हमें भून लेना है। अगर कढ़ाई में मसाले चिपक रहे हैं तो यहाँ हम पानी डालकर मसालों को अच्छी तरह से भून सकते हैं। तो चलिए अच्छी तरह से हम मसालों को भून लेते हैं। मसाले अच्छी तरह से भून गई हैं तो इसमें हम डालेंगे कटा हुआ lauki. साथ ही इसमें हम चने का दाल भी डाल देंगे और इसे हाई फ्लेम पर हमें दो से तीन मिनट भूनना है। अगर आप लहसुन प्याज नहीं खाते हैं तो बिना लहसुन प्याज का भी इसे बना सकते हैं। बहुत ही टेस्टी सब्जी लगता है बिना लहसुन प्याज का भी। lauki को अच्छी तरह से भून लिए हैं, इसमें डालेंगे पानी और इसे मीडियम फ्लेम पर ढककर इसे हमें पकाना है ताकि चना दाल और lauki अच्छी तरह से पक जाए। इसे हमें 10 से 12 मिनट ढककर पकाना है। 10 से 12 मिनट हो चुके हैं तो चलिए ढक्कन को हटाकर हम चेक कर लेते हैं कि lauki और चना दाल पका है कि नहीं। तो चलिए इसे हम थोड़ा सा लेकर चेक कर लेते हैं। चना दाल को पहले हम चेक करेंगे। चना दाल अच्छी तरह से पक चुका है और अब हम lauki को चेक करेंगे। lauki भी अच्छी तरह से पक चुका है। ग्रेवी ज़्यादा है सब्जी में तो इसे हमें सुखा लेना है, तो हाई फ्लेम पर इसे हम सुखा लेंगे। तो सब्जी हमारा अच्छी तरह से पक चुका है, ग्रेवी भी सूख चुका है। तो इसमें हम डालेंगे कटा हुआ हरा धनिया। सब्जी बिल्कुल तैयार है। फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी सब्जी बनी है। अगर आप एक बार इसे बना लेंगे तो आपको बार-बार बनाने का मन करेगा। तो आप इसे बनाइए और खाइए, बहुत ही टेस्टी सब्जी है। अगर मेरी रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। बेल आइकन को भी दबाएं। धन्यवाद।